नमस्कार दोस्तों, welcome to career education. Career education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग Practice Set 11 number पर बात करेंगे, जिसमें Railway ग्रुप डी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रहेगा। हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुने, Railway ग्रुप डी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रहेगा। दोस्तों इस चैनल पर टोटली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही कराया जाता है। आप कोई भी एग्जाम्स का तैयारी कर रहे हो, उस एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इस चैनल पर कराया जाता है। तो अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का तैयारी करना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर करके इस चैनल से जुड़िए और आप मेरे साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए बिना देरी किए हुए क्वेश्चन देख लेते हैं। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि प्रसिद्ध नर्तकी टी बाला सरस्वती किस नृत्य शैली की प्रतिपादक थी। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि प्रसिद्ध नर्तकी टी बाला सरस्वती किस नृत्य शैली की प्रतिपादक थी। तो भरतनाट्यम की थी। किसकी थी दोस्तों? भरतनाट्यम की थी। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दो नंबर कह रहा है कि भारतीय प्रशासनिक सेवा और भारतीय पुलिस सेवा को किस अनुच्छेद के तहत संसद द्वारा बनाई गई सेवाओं के अंतर्गत माना जाता है? तो अनुच्छेद 312 के अंतर्गत माना जाता है। किसके अंतर्गत माना जाता है दोस्तों? तो अनुच्छेद 312 के अंतर्गत माना जाता है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश के बाद दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है। मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश के बाद दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है? तो महाराष्ट्र है। दूसरा राज्य कौन सा है दोस्तों? तो महाराष्ट्र है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर कह रहा है कि शरीर को सबसे मजबूत मांसपेशी यानी कि उसके वजन के आधार पर चर्वणिका पेशी यानी कि मास्टर मांसपेशी कहाँ स्थित होती हैं? तो जबड़ा में स्थित होती हैं। कहाँ पर स्थित होती हैं दोस्तों? जबड़ा में स्थित होती हैं। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में रिपीट करने की मैक्सिमम चांस है, इसलिए मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि शरीर को सबसे मजबूत मांसपेशी यानी कि उसके वजन के आधार पर चर्वणिका पेशी यानी कि मास्टर मांसपेशी कहाँ स्थित होती हैं? तो जबड़ा में स्थित होती हैं। कहाँ पर स्थित होती हैं दोस्तों? तो जबड़ा में स्थित होती हैं। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पाँच नंबर कह रहा है कि कौन सा पोषक तत्व प्रति ग्राम अधिकतम ऊर्जा संग्रहित करता है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सा पोषक तत्व प्रति ग्राम अधिकतम ऊर्जा संग्रहित करता है। तो वसा करता है। कौन करता है दोस्तों? वसा करता है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन छः नंबर कह रहा है कि महिला गोल्फर लेडीज यूरोपियन टूर यानी कि एल ई टी का खिताब जीतने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय महिला कौन है? तो दीक्षा डागर हैं। कौन है दोस्तों? दीक्षा डागर हैं। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सात नंबर कह रहा है कि किसे लाफिंग गैस के रूप में भी जाना जाता है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि किसे लाफिंग गैस के रूप में भी जाना जाता है। तो नाइट्रस ऑक्साइड को लाफिंग गैस के रूप में भी जाना जाता है। किसे जाना जाता है दोस्तों? तो नाइट्रस ऑक्साइड को। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आठ नंबर कह रहा है कि प्रसिद्ध संगीतकार सिक्किल माला चंद्रशेखर का संबंध निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से है? तो बांसुरी से है। किस वाद्य यंत्र से हैं दोस्तों? तो बांसुरी से हैं। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर कह रहा है कि कौन सा फूल का नर हिस्सा होता है? कौन सा फूल का नर हिस्सा होता है? तो पुष्प केसर जो है वो फूल का नर हिस्सा होता है। कौन होता है दोस्तों? पुष्प केसर जो है वो फूल का नर हिस्सा होता है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर कह रहा है कि अटल पेंशन योजना के तहत अनुमान्य मासिक पेंशन की न्यूनतम राशि कितनी है? तो एक हज़ार रुपया है। कितनी मासिक है दोस्तों? एक हज़ार रुपया है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि अटल पेंशन योजना के तहत अनुमान्य मासिक पेंशन की न्यूनतम राशि कितनी है? तो एक हज़ार रुपया है। कितनी है दोस्तों? एक हज़ार रुपया। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर कह रहा है कि पुस्तक बेहाट हैम्पर्ड के लेखक कौन है? पुस्तक बेहाट हैम्पर्ड के लेखक कौन है दोस्तों? तो हिलेरी क्लिंटन है। कौन है दोस्तों? Hillary Clinton. Option A जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर कह रहा है कि करदाग मठ किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि करदाग मठ जो है वो किस राज्य में स्थित हैं। तो हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित हैं। किस राज्य में स्थित है दोस्तों? हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित हैं। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर कह रहा है कि भारत का कौन सा ब्रिटिश वायसराय अठारह सौ चौरासी ईस्वी में लागू किए गए इल्बर्ट बिल से संबंधित था? भारत का कौन सा ब्रिटिश वायसराय अठारह सौ चौरासी ईस्वी में लागू किए गए इल्बर्ट बिल से संबंधित था? तो लॉर्ड रिपन था। कौन था दोस्तों? लॉर्ड रिपन था। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल संबंधित, सॉरी दोस्तों, आपका ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का कौन सा ब्रिटिश वायसराय अठारह सौ चौरासी ईस्वी में लागू किए गए इल्बर्ट बिल से संबंधित था? तो लॉर्ड रिपन था। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर कह रहा है कि तने के उस भाग को क्या कहा जाता है जहां पत्ती उत्पन्न होती है? तने के उस भाग को क्या कहा जाता है जहां पत्ती उत्पन्न होती है? तो आसंधि कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? आसंधि। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर कह रहा है कि किस नदी का उद्गम स्थान महाबलेश्वर में है? किस नदी का उद्गम स्थान महाबलेश्वर में है? तो कृष्णा नदी का उद्गम स्थान जो है वो महाबलेश्वर में है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर कह रहा है कि द्वीप देश फिजी किस महासागर में स्थित है? द्वीप देश फिजी जो हैं वो किस महासागर में स्थित हैं दोस्तों? तो प्रशांत महासागर में स्थित हैं। द्वीप देश फिजी किस महासागर में स्थित हैं? तो प्रशांत महासागर में स्थित हैं। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह नंबर कह रहा है कि वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति द्वारा प्रत्येक कितने वर्ष की समाप्ति पर किए जाता है। वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति द्वारा प्रत्येक कितने वर्ष की समाप्ति पर किया जाता है दोस्तों? तो पांचवें वर्ष के समाप्ति पर किया जाता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर कह रहा है कि तीसरी शताब्दी में वाकाटक वंश का संस्थापक कौन था? तीसरी शताब्दी में वाकाटक वंश का संस्थापक कौन था दोस्तों? तो विंध्या शक्ति था। कौन था दोस्तों? विंध्या शक्ति। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर सॉरी उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है। तो धूपगढ़ है। कौन है दोस्तों? धूपगढ़ जो है वो सतपुड़ा श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बीस नंबर कह रहा है कि किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने अठारह सॉरी उन्नीस सौ बत्तीस में भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा की थी। किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने उन्नीस सौ बत्तीस में भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा की थी? तो जेम्स रामसे मैकडोनाल्ड ने। किसने की थी दोस्तों? जेम्स रामसे मैकडोनाल्ड ने। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, इतना क्वेश्चन मैं लेकर आया हुआ था। उम्मीद करता हूं कि सारा क्वेश्चन आपको याद हो गया होगा। दोस्तों अगर आपको सारा क्वेश्चन याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। दोस्तों आपके एग्जाम में, आपके शिफ्ट में इस वीडियो से हंड्रेड परसेंट सवाल देखने को मिलेगा, तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, आपसे मैं नेक्स्ट Practice Set में मिलता हूं। तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों, अपना ध्यान रखिए और मन लगाकर पढ़ते रहिए। ओके दोस्तों, बाय।